इसको देखो बनाने का मेथड बताती हूँ आपको। कैल्शियम ऑक्साइड, इसका नेम आपको लिखवा है क्विक लाइम, ठीक है, ध्यान से सुने, quick lime, quick lime, calcium oxide क्या है? क्विक लाइम। अगर क्विक लाइम के रिएक्शन कर दें वाटर से, कभी देखा आपने बकेट, ये क्विक लाइम को चूना बोलते हैं। क्विक लाइम क्या है? चूना। क्विक लाइम, कैल्शियम ऑक्साइड, चूना। कभी भी पानी में चूना डालते हुए देखा होगा, चूने में पानी नहीं, बहुत ज्यादा हीट निकलती है, इसलिए पानी में चूना, पानी में लाइम डालते हैं, क्विक लाइम। तो क्या होगा? कैल्शियम है, O H, O H hydroxyl group बन सकता है, और एक और बनेगा O H, C A O H, O H बनेगा एल्कली। जिन ये बेस है, ये क्या है? बेस। ये देखो जहां ओ एच है वो क्या कहलाता है? एल्कली। जहां बेस है, जहां जिन बेसिस में ओ एच होता है वो क्या होते हैं? एल्कली। अब देखो फॉर्मूला सही है नहीं, वो पूरा मेथड करें, बहुत ही इजी है, वो भी कर सकते हो, ऐसे कर सकते हो। कैल्शियम की वैलेंसी कितनी होती है बच्चे? टू। कैल्शियम की कितनी होती है? टू हाइड्रोक्सिल के पैरों में। इसको, इसका नाम पीछे लर्न किया होगा आपने, हाइड्रोक्सिल आयन, हाइड्रोक्सिल आयन, इसकी वैलेंसी कितनी होती है? सोचो, नहीं आती, इसका मतलब आपने लर्न नहीं करी, और आपको आती है, इसका मतलब आपने लर्न की। हाइड्रोक्सिल की क्या होगी? माइनस वन या वन लिखते वन को लिखने की नीड नहीं है। C A O H whole twice, ये क्या है? Calcium hydroxide, calcium hydroxide, slaked lime, C A O था क्विक लाइम, कैल्शियम ऑक्साइड, और कैल्शियम हाइड्रोक्साइड क्या होता है? स्लैक्ड लाइम। और क्या होती है? लार्ज अमाउंट में हीट प्रोड्यूस होती है, और जब हीट प्रोड्यूस होती है तो रिएक्शन कैसी हो गई? एक्सोथर्मिक रिएक्शन। अब इसको एग्जाम में घुमा फिरा के कैसे पूछेगा? A solution of substance X used for white washing, white wash सफेदी करने में किस सब्सटेंस को यूज करते हैं, उस सब्सटेंस एक्स का नाम बताइए। तो वो सब्सटेंस कौन है? कैल्शियम ऑक्साइड, क्विक लाइम, चूना। सफेदी में क्या इस्तेमाल होता है? चूना, कैल्शियम ऑक्साइड, क्विक लाइम को यूज किया जाता है। Next, write the reaction of substance X with water. एक तो व्हाइट वॉश करने में सब्सटेंस कौन सा यूज होता है आप जानते हो, क्विक लाइम, जिसको नहीं आता हो तो गया काम से। क्या यूज होता है व्हाइट वॉश में? क्विक लाइम। और उसकी रिएक्शन वाटर से होगी तो क्या बनेगा? कैल्शियम हाइड्रोक्साइड। ऊपर अभी अभी रिएक्शन करी आपने, reaction of quick lime with water form calcium hydroxide, that is slaked lime. साथ में हीट प्रोड्यूस हुई। अगर पूछे कैसी रिएक्शन है, एक्सोथर्मिक, क्योंकि हीट प्रोड्यूस हो रही है बहुत ज्यादा। नेक्स्ट है बर्निंग ऑफ कोल। कोल में क्या है? कार्बन। कोल ही नहीं कोई और फ्यूल है उसमें भी क्या होता है? कार्बन। और कार्बन को ये आपने किया हुआ है पहले भी छोटी क्लासेस में, अगर ऑक्सीजन सफिशिएंट मिलती है तो कार्बन डाइऑक्साइड कॉम्बिनेशन है ना, कार्बन ऑक्सीजन मिलकर क्या फॉर्म करते हैं? कार्बन डाइऑक्साइड। और अगर ऑक्सीजन कम है तो बनती है कार्बन मोनोऑक्साइड। अगर ऑक्सीजन सफिशिएंट है तो डाइऑक्साइड, और अगर कम है तो मोनोऑक्साइड। देखो, अगर कार्बन की रिएक्शन हो रही है ऑक्सीजन गैस से, और अगर ऑक्सीजन जो है इन इन सफिशिएंट है तो क्या बनेगी? कार्बन मोनोऑक्साइड गैस। और अगर सफिशिएंट तो carbon dioxide gas. Mono means one atom, di means two atom. Carbon monoxide जब ऑक्सीजन कम है, दिख ही रहा है एटम कम है, और जब ज्यादा है तो डाई ऑक्साइड। स्टूडेंट्स, वाटर कैसे बनता है? ये भी तो कॉम्बिनेशन है, hydrogen gas oxygen gas, gases हैं, गैसेस कंबाइन होकर क्या बनाएंगे? वाटर। वाटर की स्टेट क्या? लिक्विड। अब ये देखो स्टेट चेंज हो गई ना रिएक्शन में, टू गैसेस मिलकर क्या बना रही हैं? Liquid. Hydrogen gas oxygen gas के मिलने से क्या बनता है? वाटर। नेक्स्ट है एक्सोथर्मिक रिएक्शन और एंडोथर्मिक रिएक्शन क्या है? एक्सो, एक्सो यानी इवॉल्व, निकलना। एक्सोथर्मिक रिएक्शन वो रिएक्शन है जिनमें हीट प्रोड्यूस होगी, जिनमें हीट प्रोडक्ट में आपको दिखाई देगी, जिनमें पैदा हुई, सब्सटेंस मिले तो हीट प्रोड्यूस हुई। और एंडो, जिन रिएक्शंस को होने में हीट की जरूरत पड़ती है, मीन्स जैसे मैग्नीशियम है, उसको हीट मिलेगी तभी तो वो बर्न हो गए। मैजिक भाई मैग्नीशियम को एयर में रख दिया और जल गया, इतना भी ज्यादा नहीं। तो मैग्नीशियम रिबन हीट एब्जॉर्ब करता है तो एंडोथर्मिक, जहां हीट एब्जॉर्ब कर रहे हैं वो एंडोथर्मिक, जहां हीट प्रोड्यूस हो रही है वो एक्सोथर्मिक। एक्सो में हीट प्रोड्यूस होती है, एंडो में हीट एब्जॉर्ब होती है, एंडो में हीट एब्जॉर्ब। ऐसे लर्न कर लो, एक्सो में एक्स, ऊपर क्या बन रहा है एक्स में वी, एक्सो यानी इवॉल्व पैदा होना, एंडो यानी सोखना। एक्वा सॉल्यूशन मीन्स सॉल्यूशन जिसमें सॉल्वेंट क्या है? वाटर। एक ऐसा सॉल्यूशन जिसमें सॉल्वेंट कौन है? वाटर। सॉल्वेंट समझते हो ना, सॉल्वेंट सॉल्यूशन किससे बनता है? सॉल्वेंट प्लस सॉल्यूट। सॉल्यूट यानी जो भी उसमें डाल रहे हो और सॉल्वेंट जिसमें डाल रहे हो। अब जैसे नींबू पानी बनाते हो, जैसे वाटर में सॉल्ट डालते हो तो वाटर क्या है? सॉल्वेंट, और सॉल्ट क्या है? सॉल्यूट। वाटर क्या है? सॉल्वेंट, और सॉल्ट क्या है? सॉल्यूट। मान लो सॉल्ट को मिक्स कर रहे हो वाटर में, तो वाटर क्या है? सॉल्वेंट, और सॉल्ट क्या है? Solute. Combination reaction, combination reaction देखो, मीथेन, मीथेन है, नेचुरल गैस है, नेचुरल गैस ऑक्सीजन की प्रेजेंस में ही बर्न होगी, बर्न होगी तो यहाँ क्या है? कार्बन। कोई फ्यूल बर्न होता है, कार्बन बर्न होता है तो कौन सी गैस निकलती है? टॉक्सिक गैस, कार्बन डाइऑक्साइड। पूछ ले, जब किसी फ्यूल को बर्न कर रहे हो तो कौन सी गैस प्रोड्यूस होगी? कार्बन डाइऑक्साइड। पता होना चाहिए फ्यूल में कार्बन है तो ऑक्सीजन से मिलकर सीधी सी बात है कार्बन डाइऑक्साइड। और अगर कहे कि कम ऑक्सीजन है तो कार्बन मोनोऑक्साइड। अब दूसरी बात, ये प्रोडक्ट कैसे पता लगेंगे? ये धीरे धीरे लर्न भी करने और समझने भी हैं। यहाँ हाइड्रोजन है, कार्बन, यहाँ ऑक्सीजन है, कार्बन डाइऑक्साइड बन गया, लेकिन अभी भी यहाँ हाइड्रोजन और ऑक्सीजन है, तो हाइड्रोजन ऑक्सीजन अगर है दो जगह तो क्या बन जाएगा? वाटर। हाइड्रोजन ऑक्सीजन से क्या बनता है? वाटर। वाटर फॉर्म होगा और साथ में एनर्जी भी प्रोड्यूस होगी। फ्यूल को जलाते हो जब आप तो हीट पैदा होती है, इसलिए तो करते हैं। अब चूल्हे में लोग फ्यूल जलाते हैं, लकड़ी जलाते हैं खाना पकाने के लिए, हीट पैदा करने के लिए ही तो चूल्हे पे पानी गर्म करना है, तो फ्यूल को जलाओगे कार्बन बर्न होगा तभी तो हीट देगा, वो कार्बन डाइऑक्साइड भी देगा और वो कुछ वेपर्स भी देगा, तो carbon dioxide vapours, water vapours gas की फॉर्म में और साथ में हीट भी पैदा होगी, तो रिएक्शन है एक्सोथर्मिक। नेक्स्ट है respiration. Respiration is a process in which it is the process of breaking down of food in the presence of air. जो भी आप फूड लेते हो, एयर क्या करती है उसका, एयर की प्रेजेंस में उसका क्या होता है, ब्रेक डाउन। और फूड क्यों लेते हो, रेस्पिरेशन में आप क्या कर रहे हो, एयर इनहेल कर रहे हो और वो फूड को ब्रेक करने में हेल्प कर रही है, तो एनर्जी प्रोड्यूस होती है ना उस रिएक्शन में, और जिस रिएक्शन में एनर्जी प्रोड्यूस होगी वो रिएक्शन क्या होगी, एक्सोथर्मिक। एक्सोथर्मिक रिएक्शन जिनमें हीट प्रोड्यूस होती है। डाइजेशन कैसी रिएक्शन है, आप देखो डाइजेशन कैसी रिएक्शन है, आप फूड लेते हो, आप ब्रेड खाते हो, पोटैटो खाते हो, आप राइस लेते हो, तो इन सब में क्या है, कार्बोहाइड्रेट्स। कार्बोहाइड्रेट्स जो है किसमें कन्वर्ट हो जाएँगे, ग्लूकोज में, और वो ग्लूकोज ऑक्सीजन से मिलकर क्या प्रोड्यूस करेगा, हमारे बॉडी सेल्स में एनर्जी प्रोड्यूस करेगा, साथ में कार्बन डाइऑक्साइड प्रोड्यूस करेगा और वाटर वेपर भी रिलीज करेगा। डाइजेशन में क्या हो रहा है, एक तरह से हीट एनर्जी प्रोड्यूस हो रही है, तो कैसे रिएक्शन है, एक्सोथर्मिक। एक्सोथर्मिक हीट प्रोड्यूस हो रही है। आप क्यों खाते हो खाना, ताकि आपको एनर्जी मिले, ठीक है। आप कार्बोहाइड्रेट्स ले रहे हो, आप पल्सेस ले रहे हो, आप सीरियल्स ले रहे हो, पोटैटो ले रहे हो, ब्रेड ले रहे हो, तो कार्बोहाइड्रेट किसमें कन्वर्ट होगा, ग्लूकोज में, और ग्लूकोज ऑक्सीजन से मिलकर क्या प्रोड्यूस करेगा, एनर्जी। तो रिएक्शन क्या होगी, एक्सोथर्मिक। ये रही reaction exothermic, glucose combines with oxygen and water to form carbon dioxide and water and to produce energy. ये सब एग्जाम्पल्स है कॉम्बिनेशन रिएक्शंस के, बहुत सिंपल हैं। ये सब्सटेंस कंबाइन होकर, ये एनसीईआरटी में तो गिवन नहीं है लेकिन ये आपको आनी चाहिए, लेकिन जो ऊपर है वो एक एक वर्ड आपको इतने अच्छे से करना, घुमा फिरा के पूछते हैं, सीधे नहीं। अब जैसे क्वेश्चन आता है, कोई सब्सटेंस है एक्स, इसको यूज करते हैं व्हाइट वॉश में, तो क्या होगा, क्या होंगे प्रोडक्ट्स जब ये कंबाइन होगा कार्बन डाइऑक्साइड से। अब आप जानते हो वो सब्सटेंस एक्स है जो व्हाइट वॉश में यूज करते हैं, वो कौन है, क्विक लाइम, ठीक है। लेकिन ये कह रहा है कि क्या होंगे प्रोडक्ट जब वो कार्बन डाइऑक्साइड से, क्विक लाइम वाटर से रिएक्ट नहीं करता, क्विक लाइम वाटर से रिएक्ट नहीं करेगा।
करेगा, बिल्कुल करेगा क्विक लाइम वाटर से। और क्विक लाइम वाटर से रिएक्ट करके क्या बना लेगा? कैल्शियम हाइड्रोक्साइड ये कह रहा है name the substance that is used for white washing the walls walls को व्हाइट वॉश करने में क्या यूज़ करते हो? चूना तो यूज़ करते हो कैल्शियम ऑक्साइड लेकिन क्या डायरेक्ट चूना उठाया और दीवारों पे लगा दिया हो गया? ऐसा होता है? चूना उठाया, कैल्शियम ऑक्साइड को उठाया और वॉल्स पे लगा दिया। ऐसा नहीं होता है। कैल्शियम ऑक्साइड पहले लेते हो और उसको वाटर में ऐड करते हो। तो अभी पीछे आपने रिएक्शन करी, क्या फॉर्म हो जाता है? Calcium calcium hydroxide. Calcium oxide की वाटर के साथ रिएक्शन होगी तो क्या फॉर्म होगा? Calcium hydroxide. और स्टूडेंट्स एक और क्वेश्चन आता है कि कैल्शियम हाइड्रोक्साइड में कौन सी गैस पास करें? जब तुम बहुत ज़ोर से फूक मारते हो या किसी डिवाइस के थ्रू कार्बन डाइऑक्साइड इसमें डालते हो, कार्बन डाइऑक्साइड जब कैल्शियम हाइड्रोक्साइड से स्लैक्ड लाइम से मिलेगी, पूछा जाता है क्विक लाइम कौन सा slaked lime? C A O quick lime, C O H whole twice. पढ़ते कैसे इसे? C A O H whole whole यानी पूरे का, C A O H whole twice. Calcium hydroxide में जब कार्बन डाइऑक्साइड पास करोगे तो क्या बनेगा? कैल्शियम कैल्शियम सी ओ टू तो है ही, एक ऑक्सीजन यहाँ से ले लेगा सीओ थ्री। अब एक ऑक्सीजन यहाँ कम हो गया और हाइड्रोजन टू है, H two O, H two O. देखो स्टूडेंट्स कैल्शियम हाइड्रो, देखो डायरेक्ट तो वॉल पे क्विक लाइम यूज़ नहीं करोगे, पहले वाटर में ऐड करोगे तो बनेगा कैल्शियम हाइड्रोक्साइड। अब कैल्शियम हाइड्रोक्साइड में कार्बन डाइऑक्साइड मिला दोगे, पास करोगे तो क्या बनेगा? कैल्शियम सीओ टू था, एक ऑक्सीजन यहाँ से लिया O three plus H two, यहाँ एक ओ बच गया एच टू ओ। इस तरह से क्वेश्चन आएगा, पूछेगा carbon dioxide gas turns lime water milky, कौन सी गैस है जो लाइम वाटर को, चूने के पानी को मिल्की करता है? कैल्शियम हाइड्रोक्साइड को कौन मिल्की करता है? कैल्शियम हाइड्रोक्साइड को कौन मिल्की करता है? देखो ना स्टूडेंट्स, कौन सी गैस है जो कैल्शियम हाइड्रोक्साइड को मिल्की करती है? कार्बन डाइऑक्साइड। क्या होगा जब कैल्शियम हाइड्रोक्साइड कार्बन डाइऑक्साइड से मिलेगा? कैल्शियम कार्बोनेट और वाटर, कैल्शियम कार्बोनेट और वाटर। कौन सी गैस है जो एक्सप्लोजिव है? पीछे पड़ा था अपने हाइड्रोजन गैस जो पॉप साउंड प्रोड्यूस करती है। और कौन सी गैस है जो खुद बर्न नहीं होगी लेकिन दूसरों के बर्निंग में हेल्प करती है? आप जानते हो oxygen spotter of combustion, oxygen is spotter of combustion, खुद नहीं बर्न होगी दूसरों को करेगी। और हाइड्रोजन खुद बर्न होगी, hydrogen is a explosive gas and it creates pop sound when burning splinter. जब कोई जलती हुई तिल्ली इसके पास लेकर आओगे तो क्या होगा? ये एक्सप्लोजिव साउंड प्रोड्यूस करेगी, पॉप साउंड। हाइड्रोक्लोरिक एसिड कैसे बनता है? जब हाइड्रोक्लोरिक गैस को हाइड्रोक्लोरिक गैस को वाटर के साथ कंबाइन करोगे, या मैं कहूँ वाटर में हाइड्रोक्लोरिक गैस को पास कर दोगे, गैस होती है हाइड्रोक्लोरिक गैस कंटेनर्स में, तो जब वाटर के अंदर हाइड्रोक्लोरिक गैस को पास करेंगे तो हाइड्रोक्लोरिक एसिड बनेगा। वाटर में हाइड्रोक्लोरिक गैस को पास करने से क्या बनेगा? Hydrochloric acid.
ये थी रिएक्शन कॉम्बिनेशन रिएक्शन। नेक्स्ट है decomposition reaction. Reaction in which complex substance splits into simpler substances. वो रिएक्शंस जिनमें एक कॉम्प्लेक्स, एक मुश्किल, एक मोटा, एक बड़ा सब्सटेंस टूटकर छोटे छोटे सब्सटेंस में बदल जाएगा by the action of heat, by the action of heat, light and electricity. Heat, light और इलेक्ट्रिसिटी की वजह से क्या होगा, क्या होगा, जो सब्सटेंस है हीट, लाइट, इलेक्ट्रिसिटी की वजह से डिकम्पोज हो जाएगा। ऐसे रिएक्शंस क्या है, decomposition reactions. Reactions in which complex substance splits into simpler substances by heat, light and electricity. एक बड़ा सब्सटेंस टूट जाएगा, टूट कर चूर चूर हो जाएगा, छोटे सब्सटेंसेस में कन्वर्ट हो जाएगा। अब इसके एग्जाम्पल्स करेंगे, लेकिन वो क्वेश्चंस के फॉर्म में कैसे पूछे जा सकते हैं। तो क्वेश्चन है what is the colour of ferrous sulphur, ferrous sulphate crystal. ये पूछ रहा है फेरस सल्फेट क्रिस्टल्स का कलर कैसा होता है and how does this colour change after heating. और अगर फेरस सल्फेट को हीट दोगे तो क्या होगा। सीधी सी बात है, एक सब्सटेंस है फेरस सल्फेट, एक सब्सटेंस है फेरस सल्फेट, उसको हीट मिलेगी तो कैसा कलर हो जाएगा, वैसे कैसा था, और हीट मिलने पे क्या हुआ, हीट मिलने पे डिकम्पोज होगा, सीधी सी बात है decomposition. And name product formed on strong heating of ferrous sulphate crystal. और अगर फेरस सल्फेट को तेज हीट करोगे तो क्या प्रोडक्ट बनेंगे, यानी फेरस सल्फेट किन प्रोडक्ट्स में टूटेगा और वह रिएक्शन कैसे है बताओ, नहीं तो तुम ही बताओ। एक फेरस सल्फेट एक सब्सटेंस है और ये टूटेगा तो ये कई सब्सटेंस में कन्वर्ट हो जाएगा, तो ये क्या है, डिकम्पोजिशन रिएक्शन। फॉर्मूला देखो फेरस सल्फेट का पता होना चाहिए, और फॉर्मूला से यानी देखो आयरन की वैलेंसी टू भी होती है और थ्री भी। यहाँ आयरन की वैलेंसी फेरस सल्फेट में टू होती है, लर्न करना पड़ेगा। आयरन की वैलेंसी यहाँ टू और सल्फेट की क्या है माइनस टू, बैलेंस है, न्यूट्रल है। फेरस सल्फेट का कलर लर्न कर लीजिए ग्रीन। फेरस सल्फेट कैसा होता है ग्रीन। ये धीरे धीरे प्रैक्टिस करेंगे, रिवाइज तो हो जाएगा लर्न, कलर एकदम से नहीं होगा, बार बार रिवीजन होगी, बार बार पढ़ोगे तो हो जाएगा। फेरस सल्फेट किसमें ब्रेक हो सकता है, फेरस सल्फेट, फेरस इसमें आयरन है और साथ में ऑक्सीजन के बहुत सारे एटम है फोर, तो F E two O three, F E two O three ferric oxide क्या बन गया, फेरिक ऑक्साइड। कैसा कलर होता है इसका, ब्राउन। फेरस सल्फेट ब्रेक होकर क्या बना रहा है, फेरिक ऑक्साइड, जिसका कलर क्या है, ब्राउन। फेरस सल्फेट का कैसा था, ग्रीन, और फेरिक ऑक्साइड का कैसा है, ब्राउन। और भी कुछ बनेगा, एस बी अभी ओ थ्री और बचे एस ओ टू और एस ओ थ्री बनाएँगे। <clears throat> सल्फर डाइऑक्साइड, सल्फर ट्राई ऑक्साइड, ये रिएक्शन बैलेंस नहीं है और इसे आप बैलेंस करेंगे, ये आपका वर्क है। इस रिएक्शन को आपने बैलेंस करना है, ये बैलेंस नहीं है और आप इजीली कर लोगे, क्योंकि यहाँ देखो लेफ्ट में एक रिएक्टेंट है और वो डिकम्पोज हो रहा है, ठीक है, तो इसको बैलेंस करना है, इनको ध्यान में रखते हुए तो बहुत सिंपल है, आप बैलेंस करेंगे इसे।
फेरस सल्फेट किसमें टूटेगा? ऐसे ही लर्न करेंगे, फेरस सल्फेट ब्रेक हो जाएगा फेरिक ऑक्साइड, फेरिक ऑक्साइड और sulphur dioxide and sulphur trioxide, दोनों गैसेस हैं, सल्फर डाइऑक्साइड और सल्फर ट्राईऑक्साइड, फेरिक ऑक्साइड। कैसी रिएक्शन है? एंडोथर्मिक। हीट एब्जॉर्ब करी, हीट एब्जॉर्ब करी तो कौन सी रिएक्शन है? एंडोथर्मिक। हीट एब्जॉर्ब जिस रिएक्शन में हो रही है वो कहते हैं एंडोथर्मिक रिएक्शन। प्रोडक्ट क्या है? Ferric oxide, sulphur dioxide, sulphur trioxide. Product पूछेगा ferric oxide, sulphur dioxide, sulphur trioxide. Ferrous sulphate इनमें डिकम्पोज हो गया, तो ये रिएक्शन कैसे? डिकम्पोजिशन। पूछे क्यों है भाई ये रिएक्शन है, ये डिकम्पोजिशन क्यों है? क्योंकि फेरस सल्फेट डिकम्पोज हो रहा है, एक सब्सटेंस डिकम्पोज हो रहा है इन तीन तीन सब्सटेंस में। जब एक चीज तीन तीन टुकड़ों में डिवाइड हो रही है तो रिएक्शन कौन सी है? डिकम्पोजिशन। जहां कंबाइन कर रहे हैं, कुछ बना रहे हैं तो कॉम्बिनेशन। जहां डिकम्पोज हो रही है, कोई चीज टूट रही है हीट एब्जॉर्ब करके, तो वो क्या है? Decomposition reaction. Gas having smell of burning sulphur come out, और सल्फर की गंदी सी स्मेल भी आएगी, मतलब स्मेल भी आती है इस रिएक्शन में। कैसी स्मेल पूछ सकता है? स्मेल, स्मेल आती है इस रिएक्शन में? Yes, smell, gas having smell of burning sulphur. मतलब जो गैस बर्न होगी ना, आप इस रिएक्शन को दो तीन बार करोगे, एक बार करोगे, आपको पता लग गया एक अजीब सी स्मेल है, वो किसकी है? सल्फर की। नेक्स्ट टाइम जब देखोगे ना, कहीं से महसूस करोगे उसको, तो आपको पता लग जाएगा कि ये क्या है, सल्फर। फिर कैल्शियम कार्बोनेट तो एक कॉम्प्लेक्स सब्सटेंस है, जैसे आपने पीछे सीखा था इन सब्सटेंस के कॉम्बिनेशन से ये बन रहा है, ऐसे ही इसको हीट दोगे तो डिकम्पोज भी नहीं में होगा। कैल्शियम कार्बोनेट क्वेश्चन पूछेगा घुमा के, एक तो आप खुद से लिखते हो, ये एनसीईआरटी के क्वेश्चंस हैं, ये क्वेश्चंस अलग-अलग जगह से बनाए गए हैं। कैल्शियम कार्बोनेट है वो डिकम्पोज हो जाएगा इन सब्सटेंस में हीट करके, सीधी सी बात है। और डिकम्पोजिशन हो रहा है, थर्मल यानी heat, thermal means heat, thermal means heat. Reaction लिखनी है जिसमें एक एक्स कार्बोनेट, एक्स यानी कोई मेटल, एक्स यानी कोई मेटल कार्बोनेट है, वो डिकम्पोज हो रहा है। मेटल कार्बोनेट क्या हो रहा है? डिकम्पोज हो रहा है। किसमें? एक्सो यानी मेटल ऑक्साइड, क्या बनाएगा? मेटल ऑक्साइड और साथ में गैस, और उस गैस को प्लांट लेते हैं। अब आप यहीं से समझ जाओ प्लांट कौन सी गैस लेते हैं? Carbon dioxide. प्लांट कौन सी गैस लेते हैं? Carbon dioxide. और यहाँ पे क्या है? कोई मेटल कार्बोनेट, मेटल कार्बोनेट को हीट मिलेगी तो कार्बन डाइऑक्साइड गैस बनेगी और क्या बनेगा? Calcium oxide. कैल्शियम ऑक्साइड, ये वही पिछली रिएक्शन है, बस एक बड़ा सब्सटेंस सिंपल फॉर्म में ब्रेक हो गया। एंडोथर्मिक, या हीट एब्जॉर्ब करिए तो एंडो, और अगर यहाँ हीट प्रोड्यूस होती तो एक्सो।
डिकम्पोजिशन रिएक्शन को क्या चाहिए? हीट, चाहे वो किसी भी फॉर्म में, चाहे light, light is a form of energy and electricity, electricity क्या प्रोड्यूस करते हैं? हीट, जला देती है ना इलेक्ट्रिसिटी, तो है तो ये सभी हीट ही, हीट की फॉर्म ही है। नेक्स्ट है कलरलेस लेड सॉल्ट। एक लेड का सॉल्ट, यानी लेड तो है ही पीबी, कलरलेस लेड सॉल्ट है, यानी लेड के साथ कोई और सब्सटेंस भी होगा। व्हेन हीटेड, एक लेड का कंपाउंड, एक कंपाउंड है जिसमें लेड आ रहा है और जब उसको हीट दोगे तो येलो रेसिड्यू पैदा होगा। ये भी अभी एग्जाम्स में आया था, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन अभी आया था कि एक कलरलेस सॉल्ट है और उसको हीट देते हो तो एक येलो कलर का रेसिड्यू, रेसिड्यू या बचा हुआ रेसिड्यू होता है जो बच जाए, या मैं कहूँ येलो कलर के पीपीटी जो डिसॉल्व नहीं होते, और साथ में एक ब्राउन फ्यूम, ब्राउन फ्यूम पैदा होंगी, तो ये कौन सी रिएक्शन हो सकती है? ये आपने पीछे भी की थी। क्वेश्चन को घुमाकर पूछ सकता है किस तरह से, उस लेड सॉल्ट का नाम बताओ, यानी वो लेड है साथ में उसके साथ कुछ और भी है, वो क्या है, पूरा फॉर्मूला वो बताओ। और ये ब्राउन कलर का जो फ्यूम है इस सॉल्ट को हीट देने पे, उस ब्राउन फ्यूम्स का, उस ब्राउन कलर के धुएं वो जिसकी वजह से आ रहे हैं वो कौन है, और इसकी रिएक्शन लिखो। तो ये देखो लेड नाइट्रेट की थी पीछे reaction, lead nitrate, lead nitrate, lead nitrate नहीं की थी पीछे, की थी पर उसमें लेड नाइट्रेट किसी से रिएक्ट कर रहा था। लेड नाइट्रेट को जब हीट दोगे तो किसमें कन्वर्ट हो जाएगा? लेड ऑक्साइड, लेड ऑक्साइड। अभी यहाँ कुछ और भी अभी भी नाइट्रोजन और ऑक्सीजन है, नाइट्रोजन डाई ऑक्साइड, थोड़ा सा लर्न भी करना पड़ेगा, अभी भी कुछ बचा ऑक्सीजन। अब ये।